न मंदिर तोड़ो न मस्जिद तोड़ो, तोड़ दो सारे बंधन, सबको एक साथ रखो ए मालिक, क्योंकि आप हो इस समय सबके भगवान। दोस्तों, बड़े दिनों से आप चर्चा सुन रहे हैं ज्ञानवापी मंदिर, tajmahal, बाबरी मस्जिद, बड़े-बड़े मस्जिदों के बारे में, बड़े-बड़े मंदिरों के बारे में सुन रहे हैं कि भगवान कहे जाने वाले हमारे देश के प्रधानमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और supreme coart, इन सभी लोगों को मैं आज भगवान से कहता, भगवान मानता हूं, क्योंकि यही लोग देश के संरक्षक हैं, देश के सारे नियमों का उल्लंघन और पालन करवाने में मदद करते हैं। मैं इनकी मैं विरोध नहीं करता हूं। मैं भारत के प्रधानमंत्री महोदय से कहना चाहता हूं बस इतना ही कि प्रधानमंत्री महोदय, आप तो देश के और जब अगुआ है तो काहे नहीं देश की उन हालातों को समझने की कोशिश करते हैं जहां लोग आज बेरोजगारी की वजह से भूखे मर रहे हैं, जहां आज लोग पैसे के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, जहां लोग आज महंगा भोजन, महंगा सामान खरीदने को मजबूर हैं। पेट्रोल का दाम जिस समय चुनाव आया था उत्तर प्रदेश में तो 100 के पार होने के बाद धीरे धीरे 80 प्लस के पार हो गया, पहुंचा। लेकिन आज वही फिर से पेट्रोल 100 के पार हो गया। एक समय हुआ करता था जब पेट्रोल और डीजल के डीजल में अंतर लगभग 30 और 40 रुपए का फासला हुआ करता था, और आज मात्र 5 रुपए और 10 रुपए का फासला है। ये मैं डीजल पेट्रोल की बात आज सिर्फ, सिर्फ नहीं करूंगा, मैं उसकी ही बात करूंगा। चलिए, आप प्रधानमंत्री महोदय हैं, मैं मानता हूं कि आपकी वजह से, आपके मर्जी से कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन supreme coart भी आज पता नहीं क्या एक दूसरे को लड़वाने का मदद तो नहीं कर रही। जो चीज़ें सालों साल ख़त्म हो चुकी थी, 1991 के बाद यह लागू हुआ था कि बाबरी मस्जिद और राम मंदिर के बाद किसी भी, किसी भी मंदिर मस्जिद पे हम बात नहीं उठाएंगे, ना ही कोई किसी कहीं कोर्ट में जाएगा। लेकिन फिर आज भी उस सब के पीछे पड़ करके लोगों की, जनता की जो मजबूरियां हों उनका सुनने का काम कोई नहीं कर रहा है। मालिक महोदय, बस सबको, किसी को भूख से परेशानी हो रही है तो किसी को खाने के लिए पैसे नहीं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इसलिए क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मैं जब चारों तरफ घूमा तो मैं एक ही चीज़ देखा हूं, इस सरकार में, उत्तर प्रदेश सरकार में, भारत सरकार में सबसे बड़ी कमी हुई है तो सिर्फ और सिर्फ रोजगार की। और बढ़ोतरी की बात करें तो आए दिन लगातार बेरोजगार। एक समय हुआ करता था हर किसी के पास 100 रुपये 150 रुपये में बढ़िया से होते थे और अच्छी तरह से भोजन कर पाता था और सबकी ज़रूरतें पूरी कर लेता था। लेकिन आज की स्थिति ये है कि जिस तरह से महंगाई बढ़ी है उस तरह से किसी को रोजगार नहीं मिले। अगर भगवान, भगवान ही मैं संबोधित करूंगा क्योंकि आप देश के प्रधानमंत्री में होता है, क्योंकि अगर भगवान किसी के पास रोजगार होता, हर किसी के पास रोजगार होता तो वह भूखों नहीं मरता। आए दिन देखा जाता है कि लोग किसी का गला काटने को मजबूर है, लगातार कहीं चोरी करने पर मजबूर हो जा रहे हैं। इसके पीछे का राज सिर्फ और सिर्फ बेरोजगारी। अगर हर किसी के पास खाने के लिए पैसा होता तो ना किसी को चोरी करता, ना किसी की जान मारता। मैं उनका पक्ष नहीं रख रहा हूँ, मैं उन सब मुद्दों को थोड़ा सा बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिस जगह से आप हटकने, हटने, हटते जा रहे हैं, सिर्फ मंदिर मस्जिद ला रहे हैं, मंदिर मस्जिद मुद्दा बना रहे हैं, क्या आप महंगाई के ऊपर चर्चा कभी चर्चा किया? क्या आप कभी उन गरीबों के बारे में सोचते हैं जो बेचारे किसी तरह भूख से अपनी ज़िंदगी गुजार पाते हैं, भूख से मर जाते हैं, उनके बच्चे दवा के बगैर मर जा रहे हैं। एक समय होता था जब दस रुपए में भी रिचार्ज करा करके इंसान बहुत खुश हुआ करता था, और आज लगभग तीन सौ प्लस रुपए का रिचार्ज कराता है तब जा कर के आपकी चीज़ें सुनने का काम करता है। हर किसी घर में टीवी नहीं है, हर किसी के घर में टीवी है तो बिजली नहीं है, बिजली है तो बिजली बिल नहीं है, यही इसीलिए सारे लोग परेशान हैं। आपकी बातें सुनेंगे कैसे? अब आपकी बात करते हैं आपके कर्मचारियों की। आप कर्मचारी कहते हैं कि हमारे कर्मचारी सभी अच्छे काम कर रहे हैं, मैं भी मानता हूं कि आपके कर्मचारी सभी काम करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री महोदय सिर्फ आप एसी के कमरे में रह लेंगे, योगी महाराज सिर्फ आप एसी के कमरे में रह लेंगे, लेकिन हम जैसे लोग जब जंगल में रहते हैं तो जंगल में रहने की वजह से आपको इतना नहीं समझ में आता होगा कि ये सारे लोग कैसे अपना जीवन यापन करते हैं। कभी-कभी तो भूखों मरना पड़ता है, कभी-कभी तो भूखों सोना पड़ता है, क्योंकि एक समय हुआ करता था कि हर किसी के पॉकेट में सौ दो सौ रुपये हुआ करते थे, लेकिन आज किसी के पॉकेट में पाँच रुपये भी नसीब नहीं होते। लोग अपना घर बेचने को मजबूर है, लोग अपना खेत बेचने को मजबूर है, लेकिन क्या आप कभी उन बेरोजगारों के दर्द सुनने की कोशिश किए हैं? हे मालिक, हे भगवान, प्रधानमंत्री महोदय, आपसे मैं कहना चाहूँगा कि आए दिन आपके ही सरकार में, आपके ही देश में, आपके ही शासनकाल में लोग हड़ताल कर रहे हैं, आपके ही शासनकाल में लोग कुछ न कुछ जान देने के लिए परेशान हो गए हैं। आज के आपके ही शासनकाल में किसान फांसी लगा ले रहा है, आपके ही शासनकाल में लगातार कई जगह धरना प्रदर्शन किए जा रहे हैं। क्या उस पर आपने कहीं बैठ कर चर्चा करने की कोशिश की? जो मस्जिद, जो मंदिर जहाँ पड़ा था वहाँ पड़े रहने दिए होते। हिंदू मुस्लिम की एकता की बात जहाँ करनी थी, आप मुस्लिमों के मुस्लिमों के मस्जिदों को तोड़ने की तैयारी कर रहे हैं आप, मस्जिदों मस्जिदों के तहखानों तक की कोशिश कर रहे हैं पहुंचने की। क्या आप गांव-गांव में सर्वे कराने के बारे में सोचे हैं कि कौन किस तरह से जी रहा है, कौन किस तरह से परेशान है, कौन भूख से परेशान है, किसको रोजगार की ज़रूरत है? हे मालिक महोदय, मैं satyanandswami आप लोगों से बस इतना कहना चाहता हूं, जिस तरह से आपने बड़े-बड़े मस्जिदों में, जैसे जैसे आप tajmahal की बात कर रहे हैं, जैसे जैसे आप ऐसे ऐसे मुद्दों की बात कर रहे हैं जिस मुद्दों पे गरीबों का ध्यान नहीं भटकता है, मैं आपसे एक बार कहना चाहूँगा कि एक बार जितने भी आपके पत्रकार महोदय हैं, जितने भी आपके कर्मचारी हैं, सिर्फ एक बार माइक ले लीजिए, कैमरा ले लीजिए और छानबीन शुरू कराना कर दीजिए कि आपके गांव में, आपके शहर में, आपके मोहल्ले में, यानी आपके सरकार में कौन भूखा सो रहा है, कौन महंगाई से परेशान है। उम्मीद है कि आपकी आने वाली सरकार 2024 में फिर से बनेगी, क्योंकि 22 में तो yogi जी के सरकार आ गई। मुझे नहीं लगता कि इसी तरह चलता रहा तो 2024 में फिर से आपकी सरकार पलटेगी। पलटे ना पलटे, जब तक आप हैं, आपसे महोदय इतना ही कहना चाहता हूं कि बहुत सारे हमारे भाई, बहुत सारे हमारी माताएं बहनें, बहुत सारे हमारे दोस्त आज भूख से परेशान हैं, आज बेरोजगारी से परेशान हैं, आज महंगाई से परेशान हैं, न रिचार्ज भरवा पाते हैं, न गाड़ी में पेट्रोल भरवा पाते हैं। आप क्या कहते हैं, आप कैसे करते हैं, कमेंट करके बताइएगा आपको क्या ज़रूरत है, क्योंकि satyanandswami आपकी बातें रखने के लिए हमेशा तत्पर रहा है और रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।